आजकल हर कोई अपने स्वास्थ्य के प्रति जागरूक हो गया है। कहा जाता है कि अपने दिन भर के मील में कम से कम एक बार प्रोटीन को ज़रूर शामिल करना चाहिए। तो आज बनाते हैं super healthy, super tasty and super high protein rich tikki. इसे आप protein cutlets भी कह सकते हैं। इसे बनाना बहुत ही आसान है, ज़्यादा तामझाम की ज़रूरत नहीं है, बहुत कम से कम सामग्री की मदद से बन जाएगी। तो protein rich tikki बनाने के लिए एक ब्लेंडिंग जार में लेना है मूंग स्प्राउट। उसके बाद इसमें जाएगी Green Chilli, अदरक, cilantro और रफली चॉप किया हुआ एक प्याज। अब इसे अच्छे से पीस लेना है। याद रखिए यहाँ पे पानी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, आपको बिल्कुल पानी ऐड करना नहीं है क्योंकि प्याज में ऑलरेडी मॉइस्चर होता है, तो आपको पीसने में भी कोई दिक्कत नहीं आएगी। अच्छे से पीस लेने के बाद इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर देते हैं। अब इसमें जाएगा अपनी हेल्थ अनुसार नमक, स्वादा अनुसार Chat Masala और ग्रेट किया हुआ Paneer. अब सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो हमारा protein tikki का मिक्सचर तैयार हो चुका है। अब थोड़ा सा पोर्शन उठा के एक राउंड बॉल जैसा बना लेना है और इसे हथेलियों के बीच में थोड़ा सा प्रेस करके एक टिक्की या वड़ा या कटलेस का शेप जैसा बना लेना है। तो लीजिए, एक कटलेस हमारी बनके तैयार हो चुकी है। दूसरी एक बना के दिखा देती हूँ। यहाँ पे एक चीज़ का ध्यान रखना है, अगर प्याज की वजह से आपके मिक्सचर में मॉइस्चर ज़्यादा रहता है और कटलेस बनाने में दिक्कत आती है तो आप इसमें थोड़ा सा ओट्स पाउडर या फिर ग्राम फ्लावर ऐड कर सकते हैं। बस इसी तरह से सभी कटलेस को बना लेना है। अब बारी है इसे शैलो फ्राई करने की। तो एक पैन में थोड़ा सा तेल गरम करना है। तेल गरम हो जाए उसके बाद सभी protein tikki को फ्राई होने के लिए रख देना है। मीडियम फ्लेम पे फ्राई करना है। एक दो मिनट का टाइम लगेगा, तो थोड़ा सा पेशेंस रखिए और मीडियम फ्लेम पे इसे एक साइड से अच्छे से फ्राई कर लीजिए। उसके बाद पलट दीजिए और दूसरी साइड भी अच्छे से फ्राई कर लेना है। जब तक हमारा टिक्की का कलर गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता या फिर अच्छे से क्रिस्पी नहीं हो जाती तब तक हमें इसे फ्राई कर लेना है। तो फाइनली हमारी सभी टिक्की अच्छे से फ्राई हो चुकी है, तो इसे बाहर निकाल देते हैं। आप इस protein tikki को कोई भी चटनी या सॉस के साथ सर्व कर सकते हैं। इसे आप डिनर में भी खा सकते हैं या फिर टी टाइम स्नैक्स की तरह भी खा सकते हैं। आप चाहे तो इसे बच्चों के टिफ़िन में भी बना के दे सकते हैं या फिर पार्टी स्नैक्स की तरह भी खा सकते हैं।
तो हमारी बहुत ही बढ़िया टेस्टी और वेट लॉस में उपयोगी ऐसी टिक्की बनके तैयार हो चुकी है। तो आप भी अपने घर पे मेरी आज की रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए, अपने घर पे protein tikki बनाइए, खाइए और एंजॉय कीजिए। और मेरा आज का वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताइए। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।